दोस्तों, यूपी टेट में लाभ और हानि से जितना क्वेश्चन आया है सारे क्वेश्चन को मैं अब हल करवाऊंगा, क्योंकि लाभ और हानि मैंने आपको पढ़ा दिया हूं। और यदि आप नहीं पढ़े हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर लाभ और हानि का निकाल कर पढ़ सकते हैं। तो इसलिए आज हम क्या कर रहे हैं कि जी 2011 से लेकर यूपी टेट में जितना क्वेश्चन पूछा हुआ है, लाभ और हानि से रिलेटिव जितने क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन को मैं करवाऊंगा। तो अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन के तरफ। देखिए, यह क्वेश्चन है, यदि किसी दुकानदार ने एक वस्तु को 390 रुपए में बेचने पर 20% का लाभ होता है तो वस्तु का क्रय मूल्य है। यह जो क्वेश्चन आया था 2018 में आया था, आप लोग देख लीजिएगा। 2018 का क्वेश्चन है कि एक यदि किसी दुकानदार ने एक वस्तु को 390 रुपए में, यह है 390 रुपया, <laughs> 390 रुपए में बेचने पर 20% का लाभ होता है तो वस्तु का क्रय मूल्य है। यही ऑप्शन दिया है उसमें, तीन सौ इक्कीस रुपये, तीन सौ तेईस रुपये, तीन सौ चौबीस रुपये, तीन सौ पच्चीस रुपये। कैसे लगेगा देखिए, मैंने आपको पढ़ाया भी हूं, यदि आप हमारे वीडियो को देखे होंगे तो आप तुरंत सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को। लेकिन मैं बताया था आपको कि सारे क्वेश्चन को मैं सॉल्व करवाऊंगा, तो इसलिए मेरा काम है मैं सॉल्व करवाना, और आप लोग देखकर समझिएगा। देखिए, यदि किसी दुकानदार ने एक वस्तु को 390 रुपए में बेचने पर 20% का लाभ होता है तो वस्तु का क्रय मूल्य है। तो मैं दो तरह से बताता हूं। देखिए, क्या एक बताया था, यदि वस्तु का क्रय मूल्य निकालना हो तो क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे? क्रय मूल्य को सीपी बोलते हैं, कास्ट प्राइस। अब क्रय मूल्य को जब निकालना हो, यदि लाभ होता है तो आप क्या करेंगे? विक्रय मूल्य करेंगे। विक्रय मूल्य को एसपी बोलते हैं, आ, इसमें से माइनस कर देंगे लाभ, लाभ प्रॉफिट, लाभ को प्रॉफिट बोलते हैं। तो जब इसको क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे आप? विक्रय मूल्य में से, भाई विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से अधिक तो होगा, लेकिन जितना लाभ होगा उसमें से माइनस कर देंगे तो क्रय मूल्य यहां से निकल जाएगा। तो अब देखिए क्या दिया कि दुकानदार ने एक वस्तु को तीन सौ नब्बे रुपए में बेचने पर, तो विक्रय मूल्य दिया है तीन सौ नब्बे रुपया। अब तीन सौ नब्बे रुपया कर लीजिए, और क्रय मूल्य पूछा है तो क्रय मूल्य यक्स मान लीजिए, क्रय मूल्य पूछा है तो क्रय मूल्य को यक्स मान सकते हैं आप। तो जब यक्स मान लेंगे, माइनस यहां पर क्या दिया है, लाभ प्रतिशत दिया है। कितना लाभ प्रतिशत? बीस परसेंट लाभ प्रतिशत दिया है। तो इसको आप कर सकते हैं लाभ प्रतिशत जब भी हम निकालते हैं, लाभ प्रतिशत जब भी निकालते हैं तो हमेशा क्रय मूल्य पर ही निकालते हैं। तो इसलिए क्रय मूल्य आपका कितना है, यक्स है। तो यहां पर कर सकते हैं यक्स का बीस बटा सौ, क्योंकि परसेंटेज में है। तो अब इसको काट देंगे तो बीस पच्चीस सौ, एक बटा पांच हो गया। तो यक्स बराबर हो गया तीन सौ नब्बे माइनस यक्स बटा के पाँच। अब जब इसको माइनस पाँच यक्स बटा पाँच को इधर लेकर आएंगे तो यक्स धन हो जाएगा यक्स बटा पाँच बराबर तीन सौ नब्बे। अब इसको जोड़ दीजिए, कितना हो गया, यह हो जाएगा छः यक्स बराबर तीन सौ नब्बे गुणते पाँच हो जाएगा ना, यह पाँच उधर चला जाएगा। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, सॉल्व करेंगे तो अब यक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ नब्बे गुणते पाँच बटा के छः, तो छः छः के छत्तीस, छः पचे तीस, तो यक्स बराबर हो जाएगा पचाह पच्चीस और छः पच्चीस तीस दो बत्तीस, तीन सौ पच्चीस रुपये। यह आपका आंसर आ गया। ऑप्शन कौन सा है, तीन सौ पच्चीस डी, यह ऑप्शन है आपका, यह आंसर आ गया। यह तो एक सिंपल मेथड था। यदि आप फार्मूला लगाएंगे, जब फार्मूला आपको याद नहीं है तो ऐसे आप लगाएंगे, ऐसे इसलिए कि इतना आसान है, क्रय मूल्य एकदम आसानी से निकाल लेंगे। क्रय मूल्य निकालेंगे क्या करेंगे, जब समझते हैं कि विक्रय जब लाभ होगा तो विक्रय मूल्य हमेशा क्रय मूल्य से अधिक होगा, तो हम लोग क्रय मूल्य निकालने के लिए उसमें से लाभ घटा देंगे तो क्रय मूल्य हमारा निकल जाएगा, और यक्स मान लेंगे और तीन सौ नब्बे माइनस यक्स का बीस बटा सौ, बीस परसेंट लाभ दिया है तो ऐसे आ जाएगा। लेकिन अब यदि फार्मूला लगाते हैं क्रय मूल्य का, तो क्रय मूल्य बराबर होता है, क्रय मूल्य का फार्मूला है, मैं आपको बताया हूं, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य बटा के सौ धन लाभ गुणते सौ, यह फार्मूला है क्रय मूल्य का, आप इस पर रख लीजिए। विक्रय मूल्य कितना है आपका, तीन सौ नब्बे रुपया विक्रय मूल्य है, तो तीन सौ नब्बे बटा के सौ धन बीस परसेंट लाभ है गुणते सौ कर दीजिए, तो तीन सौ नब्बे बटा के एक सौ बीस गुणते सौ, अब यह एक जीरो से कट गया, दो पच्चे दस, दो छक बारह, अब छः छः छत्तीस, छः पच्चीस तीस, तीन सौ पच्चीस रुपया, यह भी आ गया, आ गया। दो तरह से आप लगा सकते हैं। देखिए जब फार्मूला आपको याद हो तो ऐसे लगा लीजिए, यदि फार्मूला याद नहीं है तो आप ऐसे आप कर सकते हैं, एकदम आसानी से निकल जाएगा। इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन हो गया। फिर अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, यदि आठ पेन का क्रय मूल्य छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत है। यदि आठ पेन का क्रय मूल्य छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत है। देखिए मैं आपको सारे क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, लेकिन इसके पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लीज़ कर दीजिए, आप करते नहीं हो। देखिए दो हज़ार ग्यारह से मैं क्वेश्चन जितना भी अब तक आया है दो हज़ार उन्नीस तक सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, लाभ हानि के सारे क्वेश्चन को मैं लेकर आया हूं। यह जो क्वेश्चन आया है यह क्वेश्चन भी दो हज़ार अठारह का है और दो हज़ार अठारह में तीन क्वेश्चन लाभ और हानि से आए हुए थे।
लाभ और हानि से तीन क्वेश्चन आए थे 2018 में, 2019 में एक आया था। ऐसे मतलब हमेशा एक दो तीन नंबर का हमेशा आता है, इसलिए इसका देखिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को हमारे। क्वेश्चन क्या है, यदि आठ पेन का क्रय मूल्य छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत बताइए। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ा जाता है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्या दिया है, आठ पेन का क्रय मूल्य छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो अब देखिए, पहले एक बेसिक मेथड मैं बताऊंगा, इसके बाद आपको ट्रिक मैं बताऊंगा। तो पहले बेसिक समझते हैं। देखिए क्या दे रहा है, दे रहा है कि चूंकि आठ पेन का, आठ पेन का क्रय मूल्य मान लीजिए एक रुपया है, ठीक, इसको ऐसे मान लीजिए एक रुपया है। आ, क्योंकि आठ पेन का क्रय मूल्य छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो आठ पेन का क्रय मूल्य एक रुपया तो किसके बराबर है, छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है, छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है। यह चीज समझ में आ गया आपको। देखिए आठ पेन का क्रय मूल्य मान लीजिए जब एक रुपया है तो छह पेन का क्रय मूल्य भी एक रुपया होगा, समझ रहे हैं आप ना। तो अब देखिए यहां से क्या कर दीजिए आप, इसलिए एक पेन का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, एक बटा आठ रुपया हो जाएगा। और यहां से चूंकि छह पेन का विक्रय मूल्य एक रुपया है तो एक पेन का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य एक बटा छह रुपया हो गया। एक पेन का क्रय मूल्य एक बटा आठ है और एक पेन का विक्रय मूल्य कितना है, एक बटा छह रुपया है। तो अब आप क्या कर सकते हैं यहां से, अब आपको दिया है कि तो लाभ प्रतिशत है तो लाभ निकालना है। लाभ के लिए क्या करेंगे, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य करना है, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब देखिए इसमें विक्रय मूल्य क्या है आपका, विक्रय मूल्य वहां पर है तो एक बटा के छह माइनस एक बटा के आठ कर दीजिए। अब देखिए ये हो गया चौबीस, छह चौका चौबीस, आठ त्रिका चौबीस, कितना हो गया, चार में तीन जा एक बटा चौबीस रुपया का लाभ हो गया। पूछा है लाभ परसेंटेज, तो लाभ परसेंटेज का फार्मूला आप लोग जानते हैं, लाभ परसेंटेज बराबर होता है लाभ बटा के क्रय मूल्य गुणते सौ, यह आपके फार्मूला है लाभ परसेंटेज का। तो अब देखिए लाभ कितना हो रहा है, लाभ हो रहा है एक बटा के चौबीस, और क्रय मूल्य कितना दिया है आपका, एक बटा आठ दिया है, एक बटा आठ गुणते सौ। इसको जब कर देंगे तो अब यह ऊपर चला जाएगा, यह नीचे हो जाएगा।
चला जाएगा ऊपर। तो अब यह हो जाएगा आठ बटा के चौबीस गुणते सौ, तो आठ तरीका चौबीस, सौ बटा के तीन, तो यह हो जाएगा तीन, तीन तिलिक नौ, तीन तिलिक नौ, एक, तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट का लाभ हो गया। देखिए यह ऑप्शन कौन सा हो गया, सी हो गया, ये ऑप्शन सी हो गया। इसको आप कर लेंगे। एक और मेथड मैं बता देता हूं, देखिए वो मेथड क्या है, यह मेथड है, इसको आप एकदम आसानी से कर सकते हैं। देखिए आठ पेन का क्रय मूल्य, तो आठ क्या करेंगे, आठ हो गया, यह क्या है, सीपी है आपका, आठ सीपी बराबर कितना है, छह पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है, एसपी के बराबर है। यह हो गया। जब इसे आप कर देंगे तो अब एसपी की जगह को यह सीपी है, यह एसपी है, तो आप क्या करेंगे, एसपी बटा के सीपी कर दीजिए आप, एसपी बटा सीपी हो गया। अब यहां पर आठ है, ये है, अब आठ के नीचे छह चला जाएगा, छह चला गया, तो अब क्या हो गया, एसपी आठ रुपया हो गया, सीपी कितना हो गया, छह रुपया हो गया। अब यहां से लाभ निकालेंगे आप तो आठ माइनस छह कर दीजिए, आठ माइनस छह बराबर दो हो गया, दो हो गया। तो अब देखिए दो बटा के छह गुणते सौ हो जाएगा, तो दो तिया छह, सौ बटा के तीन, तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट का लाभ, लाभ हो गया। अब यही आपका आंसर है। इतना क्लियर हो गया आपको। यह दूसरा क्वेश्चन जब क्लियर हो गया तो हम लोग तीसरा क्वेश्चन को देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, यदि तीन पेन, तीन पेन, दो पेंसिल और चार रबर का मूल्य बानवे रुपया है तथा आठ पेंसिल सोलह रबर का मूल्य अड़सठ रुपया है, तो चौबीस पेन का मूल्य क्या है। इसके लिए क्या करना है आपको, एकदम सिंपल है। देखिए क्या दिया है, समीकरण बनाना पड़ेगा। समीकरण क्या है, तीन पेन है, तीन पेन, दो पेंसिल, दो पेंसिल, दो पेंसिल और चार रबर, चार रबर का मूल्य कितना है, बानवे रुपया दिया है, यह बानवे रुपया है। तथा आठ पेंसिल सोलह रबर का मूल्य अड़सठ रुपया है, तो आठ पेंसिल, यह समीकरण एक हो गया आपका। अब देखिए यहां पर क्या दिया है, आठ पेंसिल, पेंसिल के नीचे लिखिए आठ पेंसिल, आठ पेंसिल और सोलह रबर, सोलह रबर, ये सब प्लस है, सब प्लस प्लस। भाई सबको सबका दाम है ना, तीन पेन, दो पेंसिल, चार रबर का मूल्य बानवे रुपया है, तो आठ पेंसिल और सोलह रबर का मूल्य दे दिया है, कितना दिया है, अड़सठ रुपया है, अड़सठ रुपया है। तो चौबीस पेन का मूल्य क्या है, तो अब पहले एक पेन का मूल्य ज्ञात करेंगे, यह समीकरण दो बन गया। अब देखिए क्या करेंगे आप कि समीकरण एक में चार का गुणा करेंगे आप, चार का गुणा करके फिर समीकरण दो से घटा देंगे, समीकरण दो से घटा देंगे। तो क्या देखिए, समीकरण जब एक में हम गुणा करते हैं चार से तो कितना होगा, समीकरण एक में चार से गुणा करने पर गुणा कीजिए, चार तिया, यहां पर देखिए चार तिया बारह पेन, बारह पेन हो गया प्लस चार दुना के आठ पेंसिल, आठ पेंसिल, फिर देखिए चार चौका सोलह रबर, सोलह बराबर चार का बानवे में चार का गुणा करेंगे तो चार दुना का आठ, नौ चौका छत्तीस, तीन सौ अड़सठ रुपया हो गया यह। अब दिया है फिर नीचे आठ पेंसिल, नीचे लिख लीजिए आठ पेंसिल, आठ पेंसिल प्लस सोलह, सोलह रबर, सोलह रबर है, इसका मूल्य कितना है, अड़सठ रुपया है। अब इसको आप यहीं से घटा देंगे, आप इसको घटाइए, इसको जब घटा देंगे तो ये प्लस है कट गया, ये अभी कट गया, अब इसको ये माइनस हो गया, तो बारह पेन का मूल्य कितना आ गया, बारह पे जीरो, छह में से जीरो तीन, बारह पेन का मूल्य हो गया तीन सौ रुपया हो गया। तो एक पेन का मूल्य कितना हो जाएगा, तो तीन सौ में एक पेन का मूल्य तीन सौ बटा के बारह कर देंगे तो बारह दुना के चौबीस, छह जीरो बारह पच्चीस साठ, पच्चीस रुपया एगो पेन का दाम निकल गया। जब एक दाम एक पेन का दाम निकल गया पच्चीस रुपया, तो हमको क्या ज्ञात करना है, चौबीस पेन का मूल्य ज्ञात करना है। तो चौबीस पेन, तो अब चौबीस का गुणा कर दीजिए पच्चीस में, तो पच्चीस चौका सौ, दस पच्चीस दूना का पचास, दस छह सौ, छह सौ रुपया यह आपका आंसर आ गया। इसका दाम है चौबीस पेन का मूल्य छह सौ कहाँ दिया है, ऑप्शन डी सही है। तो इसको आप क्या करेंगे, समीकरण बनाकर हल करेंगे, एकदम आ जाएगा, एकदम आसान है, ज्यादा कठिन नहीं है, सिर्फ दिमाग से खेलना है आपको, एकदम दिमाग से चलना है, ठंडे दिमाग से सोच के करेंगे तो एकदम क्वेश्चन आसान है। तो मैं सारे क्वेश्चन को आपको करवा रहा हूं, आपको ज्ञात है, तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा करिए, ठीक है ना। अब देखते हैं हम क्वेश्चन चौथा, चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं, इसको आप देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है तो लाभ या हानि परसेंटेज है। क्या दिया, देखिए ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए। दिया है यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य तीन बटे दो है, मतलब किसी वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य के तीन बटा दो है, मतलब सीपी और एसपी बराबर है। कैसे बराबर है, एसपी बराबर सीपी कैसे है? विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य कैसे करेंगे? देखिए, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य, कोनो वस्तु का क्रय मूल्य जो है उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है। अब मान लीजिए कि यदि विक्रय मूल्य यक्स है और यह क्या है, क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है, तो लाभ या हानि, तो इसका बराबर है यक्स का तीन बटा दो, यही चीज है। लेकिन अब इसको बराबर करना है, यह है यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके, देखिए क्वेश्चन को आप बार बार पढ़ेंगे, ठंडे दिमाग से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन समझ में आएगा आपके। यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है, उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है, जो यह क्रय मूल्य है, यह क्रय मूल्य है, इसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है। जब इस तीन बटे दो को हम इधर लेकर आएंगे तो यह हो जाएगा, देखिए अभी यह बराबर नहीं है, लेकिन जब इसको हम यहां पर लेकर आएंगे तो बराबर हो जाएगा। क्या होगा, जब इसको लेकर आएंगे तो दो ऊपर चला जाएगा, तीन नीचे हो जाएगा, यक्स बराबर यक्स। अब जो है इसके बराबर है, यहां पर समीकरण बराबर हो गया। क्या हो गया, एस पी दो बटा तीन यक्स हो गया, और जो क्रय मूल्य है यक्स है, क्रय मूल्य यह यक्स है, विक्रय मूल्य दो बटा तीन यक्स है। क्योंकि यहां पर दिया है, आप क्वेश्चन पढ़िए, यदि किसी जो क्रय मूल्य है ना उसके विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है, विक्रय मूल्य का तीन बटा दो है जो क्रय मूल्य है, तो अब विक्रय मूल्य कितना है, यक्स का दो बटा तीन है, यक्स का दो बटा तीन है। जब इसको आप इधर लेकर आएंगे, बराबर के इधर लेकर आएंगे तो दो बटा तीन यह विक्रय मूल्य हो गया, यह क्रय मूल्य हो गया। जब हमको विक्रय मूल्य मालूम चल गया, क्रय मूल्य मालूम चल गया, तो अब हम निकाल सकते हैं लाभ होगा कि हानि होगा। देखिए अब इसको घटाइए, विक्रय मूल्य से दो बटा तीन यक्स माइनस एक्स को घटा देंगे तो लाभ निकल जाएगा। लाभ बराबर क्या होगा, देखिए तीन दो यक्स माइनस अब यहाँ पर तीन यक्स, यह हो गया माइनस एक्स बटा तीन। जब यह माइनस में आ गया तो ये लाभ नहीं हुआ, माइनस में आ गया तो हानि हो गया, प्लस में आता तो लाभ होता, क्योंकि यह पूछा है तो लाभ या हानि प्रतिशत है, लाभ है कि हानि प्रतिशत है मालूम तो है नहीं, लेकिन यह मालूम है कि विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य घटाएंगे तो हमको मालूम चल जाएगा। तो अब देखिए यह माइनस में आ गया, जब माइनस में आ गया तो यह क्या है, हानि है हंड्रेड परसेंट। तो अब इसको देखिए माइनस यक्स बटा के तीन हानि बटा के क्रय मूल्य कितना है आपका, यक्स है क्रय मूल्य।
गुणते सौ। अब यह फार्मूले पर रख देंगे। अब देखिए इसको हल कीजिए, कितना होगा, बटा एक, यह ऊपर जाएगा, बीच में ऐसे हो जाएगा, यक्स माइनस यक्स बटा के तीन यक्स गुणते सौ। अब यह यक्स से यक्स कट गया, माइनस सौ बटा के तीन काट देंगे, यह हो जाएगा तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट हानि, क्योंकि माइनस में है तो हानि होगा, यही हम लोग का आंसर आ जाएगा। ये कहाँ दिया है, ऑप्शन बी पर दिया है, तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट हानि। अब देखिए इस टाइप का आप क्वेश्चन ना किताब में से ढूंढ के कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको और बहुत सारा मैं करवा, करवा देता हूँ, ऐसा भी क्वेश्चन करवाऊंगा जो यूपी tet में नहीं दिया है लेकिन आने की संभावना है, वैसे क्वेश्चन मैं बना कर रखा हूँ और मैं इसको फिर नेक्स्ट क्वेश्चन उसी टाइप कर रहा हूँ, ठीक ना। तो अब पांचवा देखते हैं। देखिए यह जो पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन यूपी tet से नहीं पूछा है, लेकिन इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है यूपी tet में। क्वेश्चन क्या है देखिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आप पूछ भी सकता है, नहीं भी पूछेगा तो आप जब इसको मालूम रहेगा तो आप कर ही लोगे ना, यदि इस टाइप का क्वेश्चन आ जाएगा तो यूपी tet में आप कर लेंगे। हर टाइप का क्वेश्चन पढ़ाना है हमको, हर टाइप का क्वेश्चन मैं वीडियो में आपको मैं हर वीडियो में लेकर आऊंगा और पूरे क्वेश्चन को मैं कराऊंगा, ठीक है ना। देखिए क्या, जब विजय बारह पेन बेचता है तो उसे दो पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। जब विजय बारह पेन बेचता है तो उसे दो पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो उसका लाभ परसेंटेज आपको ज्ञात करना है। एक होता है इसमें सिर्फ दिया है, एसपी दिया है, विक्रय मूल्य दिया है, लेकिन हमारा क्या होता है, सीपी भी होता है, एक क्रय मूल्य होता है, एक विक्रय मूल्य होता है। तो विक्रय मूल्य को एसपी लिखते हैं, क्रय मूल्य को सीपी लिखते हैं, आप लोग भली भांति जानते हैं। अब देखिए दे रहा है बारह पेन बेचता है, बारह पेन बेचता है तो कैसे बेचता है, जब बारह गो पेन खरीदा होगा तभी ना तो बारह पेन बेचता है। तो अब इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, यह बारह सीपी हो गया। अब देखिए क्या दे रहा है, तो उसे दो पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो यहाँ पर प्लस दो एसपी इसके बराबर लाभ होता है, तो इसको हल कीजिए। जब इसको इधर लेकर आएंगे तो इसमें से घट जाएगा, तो यह हो जाएगा, देखिए घटा देता हूँ, बारह एस पी माइनस इसको माइनस हो जाएगा दो एस पी माइनस दो एस पी बराबर बारह सी पी। अब यहाँ से बच गया दस सी पी बराबर बारह सी पी। अब देखिए क्या करेंगे आप, जो सीपी है या सीपी, इस सीपी के नीचे एसपी को लेकर जाइए, तो सीपी बटा के, सीपी बटा के एसपी, या एसपी है ना, बटा के एसपी हो गया। जब यह हो गया, अब इसको यहीं पर रहने दीजिए, दस हो गया। अब दस के नीचे इस बारह को लेकर चले आइए, यहाँ से इसके नीचे रखेंगे ना, ये हो गया बारह। अब यहाँ से आपको क्या मिल गया, सीपी दस एस पी बारह, सीपी दस एस पी बारह कट जाएगा, दो पच्चे दस, दो छक्का बारह, कट भी गया, तो पाँच क्या बच गया, सीपी आपका पाँच बच गया, एस पी छः बच गया। तो अब लाभ हो जाएगा ना, लाभ बराबर कितना हो गया, छः माइनस पाँच बराबर एक, लाभ हो गया। तो एक बटा के पाँच गुणते सौ कर दीजिए, पाँच दूना के दस, बीस परसेंट का लाभ हो गया। जब इस टाइप का क्वेश्चन आए तो ऐसे करेंगे आप। अगर मान लीजिए हानि दे दे, अब तो यह लाभ हो गया, फिर हानि दे दे तो उस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं, हानि वाला क्वेश्चन को, तो इसको देख लीजिए। ये दिया है बीस साइकिल, बीस साइकिल विनय को बेचने पर दो साइकिल, दो साइकिलों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, उसका हानि परसेंटेज ज्ञात कीजिए। अब वही बात करना है, यहाँ पर एसपी हो गया, विक्रय मूल्य हो गया, और आपका सीपी हो गया, क्रय मूल्य हो गया। दिया है कि बीस साइकिल विनय को बेचने पर, विनय क्या करता है, बीस साइकिल को बेचता है, बीस साइकिल को बेचता है। तो भाई अब जब बीस साइकिल खरीदा, जब बेच रहा है तो बीस साइकिल खरीदा भी होगा, तो यहाँ पर कर देंगे बीस सीपी। अब देखिए दे रहा है कि दो साइकिलों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, माइनस दो एस पी, तो इसके बराबर हानि होती है, तो इसको इधर लेकर आएंगे तो बीस एस पी में से माइनस दो जुट जाएगा, हाँ बीस S P plus two S P बराबर बीस सी पी क्रय मूल्य। अब इसको जोड़ देंगे तो यह हो जाएगा बाईस विक्रय मूल्य बराबर बीस क्रय मूल्य। अब यहां से अब देखिए आपको क्या करना है कि यह जो सीपी है, इस सीपी के नीचे एसपी को लेकर जाना है, तो सीपी बटा के एसपी हो गया बराबर। अब यहां पर 22 को तो रहने दीजिए ऐसे ही, और यह जो 20 है इस 20 को यहां पर लेकर आएंगे 22 के नीचे, यह बन गया आपका। तो सीपी कितना है, सीपी आपका यहां से निकल गया, सीपी का मतलब क्रय मूल्य बाईस रुपया निकल गया, और एसपी कितना निकल गया, बाईस रुपया। एसपी विक्रय मूल्य आपका बीस रुपया, तो बीस साइकिल का। अब कितना घाटा हो रहा है, दो घटा देंगे इसमें से, हानि बराबर, हानि बराबर होगा बाईस माइनस बीस बराबर दो, तो हानि प्रतिशत पूछा है, तो हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा दो बटा के क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य आपका बाईस है, दो बटा के बाईस गुणते सौ, तो दस, दस परसेंट की आपको हानि हो गई। यह आपका आंसर आ गया। अब इस टाइप का क्वेश्चन अब आएगा तो आप कर ही लोगे। फिर अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। कि यह क्वेश्चन है, एक आदमी अपनी घड़ी एक सौ चौवालीस रुपए में बेचता है, यदि उसके लाभ की प्रतिशतता लागत मूल्य के बराबर हो तो घड़ी की लागत क्या है। घड़ी की लागत देखिए, एक आदमी अपनी घड़ी एक सौ चौवालीस रुपए में बेचता है, एक सौ चौवालीस रुपए में बेचता है, यदि उसके, यदि उसके लाभ की प्रतिशतता लागत मूल्य के बराबर हो, मतलब जो लाभ कमा रहा है, जो लाभ है, जितना लाभ कमा रहा है उतना प्रतिशत लाभ की प्रतिशतता भी है। जैसे दस परसेंट, दस रुपया लाभ कमा रहा है तो दस परसेंट उसका लाभ है, बीस रुपया कमा रहा है तो बीस परसेंट लाभ है, जितना लाभ कमा रहा है उतना प्रतिशतता है उसकी लाभ की। वही दिया उसके लाभ की प्रतिशतता लागत मूल्य के बराबर हो, उसी के बराबर है। अब देखिए ऐसा क्वेश्चन दे दे, ऐसे क्वेश्चन को आप क्या करोगे, ऑप्शन से देख कर करोगे, ऑप्शन देख कर करोगे। जैसे ये ऑप्शन क्या है, नब्बे रुपया है, तो अब इसका क्रय मूल्य निकालिए, नब्बे गुणते नब्बे बटा के सौ हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी। अब इक्यासी रुपया इसका क्या है, इक्यासी रुपया क्रय मूल्य, इक्यासी रुपया क्रय मूल्य है, और इसमें नब्बे रुपया जोड़ी कितना हो रहा है, एक नौ आठ सत्तर नहीं हो रहा है, एक सौ चौ, इसके बराबर हो जाना चाहिए, एक सौ चौवालीस रुपये बराबर। अब यहाँ से अस्सी को देखिए, अस्सी गुणते अस्सी बटा के सौ, अट्ठा चौसठ। अब चौसठ रुपया क्रय मूल्य है और इसी में इस अस्सी को जोड़ दीजिए, लाभ को जोड़ेंगे आप, जोड़ देंगे तो चार आठ छः चौदह, एक सौ चौवालीस रुपया आ गया। इस तरह ये ऑप्शन सी सही है। तो ऐसे ही आप इसको करेंगे। जब इस टाइप का क्वेश्चन दे दे तो आप क्या करोगे, ऑप्शन देख कर करना। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं, यदि इसको आप ऐसे करोगे ना तो बहुत लंबा क्वेश्चन है, ये द्विघात समीकरण बनेगा और द्विघात समीकरण बनाने में सारा टाइम चला जाएगा। तो ये द्विघात समीकरण कोई जरूरत नहीं है। ऐसे क्वेश्चन को आप ऑप्शन देखकर करते हैं। जब आप क्वेश्चन लगाने लगोगे ना तो आपको क्वेश्चन की वैरायटी समझ में आने लगेगी कि ऑप्शन देखकर करना है, ये कैसे करना है, ये ऑटोमेटिक दिमाग में फिट होने लगता है।
तो इस तरह से मैंने आज मैंने पढ़ाया। देखिए अभी मैं ख़त्म नहीं किया हूँ, अभी फिर मैं कल वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें फिर मैं बताऊंगा जितना बाकी है सारे क्वेश्चन में लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत से, चाहे लाभ हानि क्रय मूल्य से जितना भी क्वेश्चन है, रिलेटिव क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन को हमको करवाना है। तो इसलिए हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मैं रोज़ रोज़ ऐसे लेते लेकर आऊँ। तो मैं कल लेकर आपको नेक्स्ट इसका स्टेप लेकर आऊँगा यूपी tet का। यह जो क्वेश्चन था ना, देखिए यह क्वेश्चन रेलवे में आया हुआ है, यह यूपी tet में पूछ भी सकता है, तो इसलिए इसको मैंने यहाँ पर लगा दिया है। और देखिए मैं आपको हर क्वेश्चन में कराऊंगा, तो मैं कल नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा इसी टाइप का, मैथ से यूपी tet जितना क्वेश्चन आया है उसको लेकर आऊँगा। 2000 मैंने कराया दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अठारह का, 2016 का, 2017 का क्वेश्चन करवाया हूँ। अब फिर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा यूपी tet से जितना क्वेश्चन आया है ना, सारे क्वेश्चन को मुझको करवाना है। तो इसलिए हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।